नमस्ते। इस वीडियो में मैं आपको Google Meet account student name से कैसे क्रिएट करना है और गूगल मीट से क्लासेस कैसे ज्वाइन करनी है ये बताऊंगा। उससे पहले आप चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे जो वीडियोस अपलोड किए जाएंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। सबसे पहले आप अपने प्ले स्टोर में जाना है, फ़ोन के प्ले स्टोर ऐप ओपन करना है, उसमें जाकर गूगल मीट से आपको सर्च करना है, उसे डाउनलोड कर लेना है और उसे इंस्टॉल कर लेना है। जब आप गूगल मीट ऐप इंस्टॉल कर लोगे, सो ओपन करने के बाद कंटिन्यू, अलाउ, अलाउ और किसी ईमेल आईडी से जो है आप गूगल मीट अकाउंट जो है आपको क्रिएट कर लेना है। उसके बाद ये गूगल मीट की होम स्क्रीन आपको इस तरह से दिखाई देगी, जहाँ पर आप देख सकते हो मीटिंग कोड और न्यू मीटिंग, ये दो ऑप्शन है। मीटिंग, न्यू मीटिंग आपको यूज़ नहीं करना है, मीटिंग कोड से जो है आप क्लास ज्वाइन कर सकते हो। उससे पहले जो है हम स्टूडेंट नेम से गूगल मीट आईडी जो है क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पर आप लेफ़्ट कॉर्नर पर आप थ्री ऑप्शंस, थ्री लाइंस देख सकते हो। थ्री लाइंस उनको टच करना है, इस तरह से ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। उसमें मैनेज योर अकाउंट ये ऑप्शन आपको टच करना है, ओपन करना है। उसके बाद पर्सनल इन्फो में जाना है आपको, पर्सनल इन्फो, वहाँ पर आप देख सकते हो नेम, यहाँ पर आपका नाम हो सकता है, आपकी ईमेल आईडी होगी तो यहाँ पर आपको स्टूडेंट नेम एंटर करना है। यहाँ पर आपको स्टूडेंट नेम एंटर करना है, आपके बच्चे का नाम आपको यहाँ पर एंटर करना है। फर्स्ट नेम में जो है आप बच्चे का फुल नेम यहाँ पर टाइप कर दोगे, फर्स्ट नेम में आपको फुल नेम यहाँ पर टाइप कर लेना है। उसके बाद लास्ट नेम में जो है उसका रोल नंबर, जो टीचर रोल नंबर प्रोवाइड करेंगे वह आपको उसको टाइप कर देना है। उसके बाद इस इंफॉर्मेशन को सेव कर दीजिए। ये बस आपको एक ही बार करना है, इसको दोबारा करने की ज़रूरत नहीं। फर्स्ट टाइम जब आप लॉगिन करोगे तभी आपको ये इन्फॉर्मेशन फिल कर देनी है, स्टूडेंट नेम से क्रिएट कर लेना है। उसके बाद क्लास कैसे ज्वाइन करनी है, आपको जो है आपके व्हाट्सएप ग्रुप में टीचर एक लिंक भेजेंगे, गूगल मीटिंग कोड उसी को कहा जाता है। वो लिंक आपको आपके व्हाट्सएप ग्रुप में भेजी जाएगी टीचर के द्वारा। उस लिंक को आपको टच करना है। जब आप उस लिंक को ओपन करते हो वो अब गूगल मीट ऐप ओपन कर हो जाता है। उस गूगल मीट ऐप ओपन होने के बाद ये आपको उसके स्क्रीन दिखाई देगी। जब आप उसको लिंक को टच करोगे तो आपको यहाँ पर देख सकते हो कैमरा, ये जो है कैमरा का ऑप्शन है, इसको ऑन रखना है, हमेशा कैमरा ऑन रहेगा। और माइक जो है, ये माइक है, इसको म्यूट रखना है, माइक जो है म्यूट रखना है। जब इसको टीचर के द्वारा कहा जाएगा ऑन करने के लिए तभी इसको ऑन करना है। उसके बाद आस्क टू ज्वाइन को टच करना है। जब आप आस्क टू ज्वाइन को टच करते हो तो टीचर के पास ये ज्वाइनिंग रिक्वेस्ट चली जाती है। जब टीचर उसे एडमिट करते हैं तब आप जो है क्लास में ज्वाइन हो जाते हो। यहाँ पर देख सकते हो आप आस्किंग टू ज्वाइन ऑप्शन आ रहा है। जब टीचर उसे एडमिट कर देता है, उस रिक्वेस्ट को अलाउ कर देते हैं, तो आप क्लास ज्वाइन हो जाती है। आप देख सकते हो क्लास ज्वाइन होने के बाद इस तरह की आपको स्क्रीन दिखाई देगी। यहाँ पर आप स्टूडेंट नेम देख सकते हो या हमने जो नेम टाइप किया था वो आपको इस तरह से दिखाई देगा। अब चैट बॉक्स में आपको सबसे पहले बच्चे का नाम, स्टूडेंट नेम और रोल नंबर वहाँ पर टाइप कर देना है, जिससे जो है टीचर अटेंडेंस सेव कर लेंगे। उसके बाद आपको एक ज़रूरी इंस्ट्रक्शन है कि ये प्रेजेंट स्क्रीन ऑप्शन पर बार बार क्लिक हो जाता है तो उसको टच नहीं करना है। प्रेजेंट स्क्रीन ऑप्शन में क्या होता है, आप खुद की स्क्रीन प्रेजेंट करते हो, खुद के फ़ोन की स्क्रीन आपको दिखाई देती है, उसको टच नहीं करना है। तो इसलिए जब टीचर कुछ स्क्रीन प्रेजेंट करेंगे तो वो आपको नहीं दिखाई देता है। आपको दो बातें हमेशा याद रखनी है कि कैमरा जो है वो ऑन रहेगा और माइक म्यूट रहेगा जब टीचर पढ़ा रहे हो। और एक ऑप्शन है कि स्क्रीन रोटेशन का, स्क्रीन रोटेशन का ऑप्शन जो है आपको हमेशा ऑन रखना है। ऑटो रोटेट जो है वो उसको ऑन रखना है, जिससे जो है आप स्क्रीन रोटेट करोगे लैंडस्केप मोड में तो वो वीडियो या फिर जो प्रेजेंटेशन आपको टीचर दिखा रहे हैं वो आपको लार्जर व्यू में दिखाई देगा। इससे आपको उसे हमेशा जो है ऑन रखना है, ऑटो रोटेट ऑप्शन जो है आपको ऑन रखना है। Thank you. आप यहाँ से जो है क्लास लेफ्ट कर सकते हो। Thank you.